I've been on the road, I've been doing shows.
Marvel versus DC के एक और बैटल में आप सभी का स्वागत है।
Now we eating steak noodles.
सो, आज हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे इन दोनों ने एक दूसरे के कैरेक्टर्स को कॉपी किया है या कह सकते हो इंस्पायर करके अपने कैरेक्टर्स बनाए हैं एंड जो कि हमें ओरिजिनल से ज्यादा पसंद आए हैं। कैसे देखो, सी जैसे कि marvel की जो फैल्कन है वो 1969 में आई थी एंड वो इंस्पायर है DC के हॉकमैन से जो कि 1940 में आई थी। सेकंड एंटमैन, सी एंटमैन हमें 1962 में देखा था जो कि इंस्पायर है DC के एटम से जो कि हमें 1961 में दिखा था। थर्ड थानोस, सी थानोस हमें सबसे पहले 1973 में देखा था जो कि इंस्पायर्ड है डार्क साइड से जो कि हमें DC comics में 1971 में दिखा था। एंड ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जो कि इसी तरह से इंस्पायर्ड हैं, लाइक जैसे कि मिस्टर फंटास्टिक जो कि प्लास्टिक मैन से इंस्पायर्ड है, हॉकाई जो कि ग्रीन एरो से इंस्पायर्ड है, वुल्वरीन जो कि टिम्बर वुल्फ से इंस्पायर्ड है। एंड इसी तरह DC ने भी marvel से कुछ कैरेक्टर इंस्पायर्ड किए हैं, जैसे कि जो हमारा एक्वामैन है वो नेमोर द सबमरीन से इंस्पायर्ड है, बिकॉज जो एक्वामैन है वो 1941 में आई थी, वेयर जो नेमोर है वो हमें सबसे पहले 1939 में दिखा था। बट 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 मेन बात यहाँ पर यह है कि फैंस को कौन से कैरेक्टर ज्यादा पसंद आ रहे हैं एंड ऑब्वियसली इसमें marvel बहुत बहुत आगे है। एंड इसका मेन रीजन ये है कि marvel ने जो कैरेक्टर इंस्पायर्ड होकर क्रिएट भी किए उसने उसे बहुत पहले ही लॉन्च कर दिया, जिसकी वजह से कई फैंस को वही ओरिजिनल लगते हैं। अगर अब जाकर तुम ब्लैक एडम में डॉक्टर फेट को देखोगे तो तुम्हें तो यही लगेगा कि यार ये तो डॉक्टर स्ट्रेंज का कॉपी है, एंड तुम अगर ग्रीन एरो को देखोगे तो तुम्हें लगेगा ये हॉकाई का कॉपी है, एंड ऐसे कई सारे एग्जाम्पल भरे पड़े। सो यहाँ पर marvel खेल गया बट एक्वामैन में DC खेल गया, बिकॉज जब तुम नेमोर को marvel में देखोगे तो तुम्हें लगेगा ये एक्वामैन से इंस्पायर्ड है। सो यहाँ पर कौन किसको कॉपी करता है उससे मैटर नहीं करता, बट कौन किसको पहले लॉन्च करता है, कौन किसको किस तरीके से पोर्ट्रे करता है वो मैटर करता है, और कितनी अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करता है। सो यहाँ पर कॉपी का मैटर है ही नहीं, यहाँ पर है एग्जीक्यूशन एंड राइट टाइमिंग का है। आई होप DC इसमें आगे अच्छा करे एंड हमारा marvel तो अच्छा कर ही रहा है। बट हाँ, जिस तरह से Marvel सुपर हीरो जॉनरा में इतना आगे है, वहीं DC female super hero genre में marvel से आगे है। एंड मैं सच बोल रहा हूँ, तुम खुद ही देख लो कि जितना प्यार एंड सपोर्ट वंडर वुमन को मिला था वो कैप्टन marvel या ब्लैक विडो को नहीं मिला था, ऑब्वियसली बिकॉज वहां पर एग्जीक्यूशन ज्यादा अच्छा हुआ था DC की तरफ से। सो यहाँ पर हमें क्लियर पता चलता है कि यहाँ पर कोई कैरेक्टर या एक्टर से कुछ नहीं होता है, यहाँ पर सही एग्जीक्यूशन से चीजें अच्छी बनती है। एंड यहाँ पर हमें DC ने करके देखा है, अगर वो सही से काम करेंगे तो वो कई और सुपर हीरो मूवी अच्छी बना सकते हैं। एंड वहीं पर marvel ने फीमेल सुपर हीरो में हक दिया तो वहां पर उन्हें गाली भी पड़ी है, चाहे वो कैप्टन marvel हो या ब्लैक विडो हो। और वहीं पर अगर DC ने सुपर हीरो मूवीज में हक है तो उन्हें भी गाली पड़ी है। तो यार तुम लोग अब कमेंट्स में लड़ने मत लगना यार, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, मैं किसी के अगेंस्ट नहीं हूँ, मुझे दोनों कॉमिक्स के सुपर हीरोज बहुत पसंद है।